सर ज़मीन हिंदुस्तान, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आप देख रहे हैं zee aarif zee YouTube channel. मेरे भाई जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसको आप तो भली भांति किसान भाई जितने भी हैं सभी पहचानते होंगे, लेकिन शहर में रहने वाले लोगों को इसको पहचाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फिर भी आज मैं एक एक चीज़ को आपको बड़े अच्छे से बताने वाला हूँ। मेरे भाइयों, ये जो आप तिपतिया देख रहे हैं, ये देखिए, इसे हम चांगेरी भी बोलते हैं। और देखिएगा तिपतिया के ये छोटे छोटे से फल, ये छिया है मेरे भाइयों तिपतिया की। और मेरे दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे काम में आती है, जो कि हम ज़्यादातर ये ग्रामीण एरिया में आपको मिलती है और नमी वाली जगह पर ये प्राप्त होती है। बाकी मैंने शहरों में बाज़ लोगों के घरों में गमलों में लगाए हुए देखा है। दोस्तों, अगर इसको हम अपने दांतों में तले लेते हैं तो इसमें खट्टी खट्टी सी, जिस तरीके से बहुत खट्टी मीठी बूटी भी कहीं पर कहते हैं। और मेरे भाइयों, ये दो तरीके की होती है, एक छोटी और दूसरी बड़ी। ज़्यादातर ये मेरे भाइयों छोटी ही तिपतिया आपको औषधि रोग में काम करती है, जबकि बड़ी ज़्यादा काम नहीं करती है। मेरे भाइयों, इसके फूल आप देख लीजिएगा, इसके फूल इस तरीके से पीले आभा लिए हुए होते हैं। ये पीले पीले इसके फूल हैं मेरे भाइयों, इसे तिपतिया कहते हैं मेरे दोस्तों। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये बहुत ही गरीबों के लिए, किसानों के लिए ख़ास तौर से ये दवा बहुत ही ज़रूरी है। और जो लोग शहरों में रहते हैं, पहले इसके आज मैं दो काम आपको बताने वाला हूँ। एक तो काम यह है कि अगर आप लोगों को किसी को भी मसूड़ों में दर्द होता है या कि मसूड़े सूजे हुए फूले हुए हैं, मसूड़ों से खून आता है, पीप आता है, ममाद आता है मेरे भाइयों, तो इसके लिए आपको ज़्यादा पैसा खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। केवल आप इस तिपतिया को, जी हाँ मेरे दोस्तों, इस तिपतिया को ला करके पानी गुनगुना करिएगा मेरे दोस्तों। इसमें करीब एक मुट्ठी तिपतिया की पत्ती को डाल दीजिएगा और पानी में डाल दीजिएगा और इसको जब अच्छे से गुनगुनी हो जाए मेरे भाइयों, ये देख लीजिएगा, तब इसको उतार लीजिएगा और गुनगुना गुनगुना ही, ये देख लीजिएगा मेरे भाइयों, गुनगुना ही गुनगुना अपने मसूड़ों पर मलें पानी को या कि इसका गराला करें। आप देख लीजिएगा कि दांतों की सभी परेशानियों को, बल्कि मुंह में जिनके बदबू आती है, जो आसपास अगर कहीं भी अपनी रिश्तेदारी में जाते हैं और मुंह की बदबू के कारण उन्हें तमाम तरीके के, कोई कुछ लोग मुंह की बदबू को ख़त्म करने के लिए मसाला पान गुटखा खाने लगता है, तो कुछ लोग अपने तरह तरह के उपयोग में लेकर आते हैं। तो दोस्तों, अगर से आप मेरे बताए हुए इस उपयोग जो मैंने बताया है, इस तरीके से अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं मेरे भाइयों तो आपकी मुँह की बदबू, मुँह के छाले और आपको जो मसूड़ों में पस आता है, खून आता है, वो भी आपको पूरी तरीके से चला जाएगा। मेरे भाइयों, हम तो इसे तिपतिया, चांगेरी, इन नामों से जानते हैं, आप किस नाम से जानते हैं हमको ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये छोटे छोटे पौधे हैं, ये बाग बगीचों में आपको बहुत मिलेंगे। अब आप अगर समझ गए होंगे तो मैं आपको दूसरी दवा इसकी बताने वाला हूँ, दूसरा प्रयोग। अगर किसी भाई बहन को कभी बिच्छू काट जाए मेरे भाइयों, अगर किसी को भी बिच्छू काट ले तो यही चांगेरी आपकी बिच्छू को भी उतार देगी पल भर में। जी हाँ दोस्तों, आप इसको क्या करिएगा, इसको ले करके ये चांगेरी को आप लेना है। चांगेरी को लेने के बाद इसको अपने हाथों में तंबाकू के तरीके से घिसना है और उसके बाद इसमें सफ़ेद नमक पिसा हुआ मिला करके अच्छी तरीके से इसके रस में मिला दीजिएगा। और जिस शरीर के जिस अंग की तरफ, यानी कि नाक से आप अपना अंग समाज समझ लीजिएगा कि दाएँ शरीर में दाएँ पैर की तरफ काटा है कि बाएँ पैर की तरफ, या दाएँ दाहिने हाथ की तरफ काटा है या बाएँ हाथ की तरफ काटा है, उसी की आँख में आप इसको आप डाल देंगे और बोलिएगा, थोड़ा सा झटका दे दीजिएगा। आप देखेंगे कि आपके देखते ही देखते वो तड़पता हुआ बिच्छू के डंक मारने वाला जो रो रहा है, फड़फड़ा रहा है, जिसको बिच्छू ने डंक मार दिया है, मारा हुआ व्यक्ति थोड़ी ही देर बाद आपको मुस्कुराने लगेगा और आपके लिए दुआ करेगा मेरे दोस्तों। क्योंकि मैं जानता हूँ, ज़्यादातर मैं वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि गरीबों के पास ना ही पैसा होता है, ना ही बेचारे बड़ा ही जगह जाने के सम की क्षमता रखते हैं बेचारे, क्या करें, पैसा ही नहीं उनके पास। और मेरे दोस्तों, आपको जो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो इसलिए शेयर करिएगा ताकि गरीबों तक, सभी लोगों तक पहुँच जाए, ताकि इसकी हमारी बताई हुई जानकारी आप लोगों के पास पहुँचे और आप लोग इसका फ़ायदा उठाएं। और अगर आप जान भी जाएं तो फिर दूसरों का भी आप इलाज करें। और इसका इलाज, बिच्छू का इलाज, सांप का इलाज, कोई भी हमारे वीडियो द्वारा बताए गए कोई भी इलाज को आप पैसा नहीं ले सकते मेरे दोस्तों, क्योंकि बस यही मेरा आखिरी में एक ही मेरा कहना रहता है कि मेरे भाइयों, कफन में जेब नहीं होती है और कब्र में एटीएम कार्ड नहीं चलता है। तो इसमें दो औषधियाँ हमने आपको बताई हैं, एक तो बिच्छू के डंक मारने पर ठीक करने के लिए और दूसरी मसूड़ों में खून, मसूड़ों का फूल जाना, मसूड़ों का सूज जाना, इसमें आप इसका प्रयोग करिएगा मेरे भाइयों। आप देखेंगे कि डॉक्टर आरिफ ने आपको कुछ बताया है और ये पूरी दवाई सौ फीसदी कामयाब है मेरे भाइयों। सैकड़ों रोगियों को मैं तो चू बिच्छू का टोटली मरीज इसी दवा से सही करता हूँ, ए टू जेड। तो मेरे भाइयों, अगर और भी कोई आपको परेशानी हो, जैसे कि गुप्त रोग, नामर्दगी, शीघ्र पतन, गुर्दे में पथरी, पित्ते में पथरी, पीलिया, हेपेटाइटिस ए, या कि मेरे भाइयों आपका लीवर ख़राब हो रहा है, या कि किसी महिला की बच्चेदानी में गांठ है, तो ऐसे लोग मेरे number nine four five one four seven nine six four one पर कॉल करिएगा, उनको मैं पूरी उचित सलाह फ्री दूंगा। एक बार नंबर फिर ले लीजिएगा, चौरानवे इक्यावन सैंतालीस छियानवे इकतालीस। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ फिर आपसे एक अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपने भाई को आज्ञा दीजिए।